हेलो दोस्तों नमस्कार श्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल यौर न्यू डारेक्शन में शातियों इस हपते की जो सबसे बड़ी दस भरतियां हैं उनके बारे में आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सभी लेटेस जोब हैं सरकारी नोकुरिया हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली भरति यहां पर चातियों हैं दिल्ली दिस्टिक कोर्ट भरती 2019 के लिए यहां पर S.P.A. यानि की सीनियर परसनल असिस्टेंट पीए जे जे डेटा इंट्री आपरेटर के लिए आनलाइन आवेदन यहां पर मांगे गए हैं बारवी पास और बैचलर डिग्री आप भ्यार्थी यहां पर आवेदन कर पाएंगे 35,000 रुपए यहां पर सैलरी आपको दी जाएगी टोटल 771 पद हैं आवल इंडिया जौब हैं कोई भी आभ्यार्थी इस के लिए आवेदन कर सकता है 6 अक्टूबर अन्तिम तारिक है आवेदन करने की अगली जो भरती है वो सातियों आ रही है RBI Grade B Recruitment 2019 के लिए आउनलाइन आवेदन यहां पर मांगे गए हैं जहां पर आफिसर Grade B में जेनरल डिपार्टमेंट और DSIM के यहां पर पद निकाले गए हैं बैचलर डिग्री और मास्टर डिग्री पास अब भारती यहां पर इसके लिए आवेदन कर पाएंगे 35,05 रुपए पर मंथ सैलरी मिलेगी कोई एक्स्ट्रा एक्स्पिरियंस नहीं है All India जॉब है अंतिम तारिक है 11 अक्रूबर 2019 आउनलाइन आवेदन करने की अगली भर्दी सार्थिकों बिहार में आ रही है BPSCC ACF भर्दी 2019 के लिए आउनलाइन आवेदन मांगे गए हैं जहां पर असिस्टेंट कंसर्वेटर फॉरेस्ट इन इन्वार्मेंट के लिए आपर वेकेंसी आई है केवल बैचलर डिग्री मांगा गया है सेलरी आपको लेवल नाइन्थ के अनुशार यहाँ पर दी जाएगी फिजिकल एल्जिबिल्टी वेगरा आपको जो नोडिफेकेशन है उसमें देखने को मिलेगा आउनलाइन आवेदन करने की अगली भरती है सातियों LIC असिस्टेंट भरती 2019 LIC में असिस्टेंट के पदों के लिए आउनलाइन आवेदन मांगे गए हैं केवल बैचलर डिग्री होनी चाहिए 30,000 रुपे यहाँ पर आपको सेलरी दी जाएगी आउल इंडिया जौब है 8,000 से जादा पदों के लिए भरती निकाली गई है अंतिम तारीक है आउनलाइन करने के लिए 1 अक्तूबर 2019 अगली भरती सातियों जो है वो है SBI ट्रेड अप्रेंटिस भरती 2019 के लिए आउनलाइन आवेदन मांगे गए हैं यहाँ पर ट्रेड अप्रेंटिस के पद हैं और क्वालिफेकेशन बैचलर डिग्री है हर्याना पंजाब हिमांचर प्रदेश तीन इस्टिट में यह वैकंसी हाई है 700 से जादा पद है आउल इंडिया बहरती आवेदन कर पाएंगे अंतिम तारीक है 6 अक्टूबर 2019 अगली जो वैकंसी है वो SSC CPO SI भरती 2019 जाने एसिस्टेंट SI सब इंस्पेक्टर SI ठीक है यहाँ पर दो पद यहाँ पर हैं केवल बैचलर डिग्री है और यह SSC के द्वारा इस्पेक्टर सब इस्पेक्टर के पदों की भरती है 35,400 से एक लाग 12,400 रुपए तक यहाँ पर आपको सेलरी दी जाएगी 20 से 25 वर्स आयू के अब भ्यारती आवेदन कर पाएंगे ऑल इंडिया जौब है 16 अक्टूबर 2019 तक आप इसके लिए और लाइन आवेदन कर सकते हैं और एक नई भरती साथ को पोस्ट आपिस में आ रही है अगर अभी तक आपने इसके लिए आवेदन नहीं करा तो तुरंद करें स्टाफ कार ड्राइबर के लिए वेकंसी है केवल हाई स्कूल पास अब भारती आवेदन कर सकते हैं 19,900 रुपए इसके लिए आपको सेलर आई लिए जा रहे हैं अगली जो वेकंसी है वो उत्राखन एससी में आई हुई है जहां पर जूनियर असिस्टेंट परसनल असिस्टेंट एस्टेनोग्राफर की वेकंसी है केवल बैचलर डिग्री मांगा गया है 79,100 रुपए आपको सेलरी यहां पर दी जाएगी 21-35 वर बैचलर डिग्री यहां पर मांगी गई है 25,000 रुपए सेलरी आपको यहां पर मिलेगी 18-43 वर्स के अभ्यारती आवेदन कर पाएंगे 3965 पदों के लिए भरती आई हुई है अगली जो भरती है वो है हर्ट रॉंड नई भरती 2019 के लिए वेग्यापन आया है डेटा इंट्री ऑपरेटर के लिए यह पर वेकेंसी आई है केवल इंटर पास अभ्यारती आवेदन कर सकते हैं 13500 रॉपए यहां पर इसके लिए आपको सेलरी दी जाएगी कोई एक्स्टर एक्सपिरियंस नहीं आउल इंडिया जोब हैं 3 अक्टूबर 2019 तक आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे अंतिम लाश्ट पोस्ट है साथियो स्वास्त विभाग भरती 2019 के लिए वेकेंसी है सीनियर रेजिडेंट और क्यूटर के पद हैं पोस्टिक रेजुशन यहां पर होना चाहिए आपके पास लेवल 9 के अनुसार यहां पर सेलरी आपको दी जाएगी 1056 पद हैं और इंडिया जोब हैं 10 अक्टूबर 2019 से पहले आपको आवेदन कम्प्लीट करने हैं तो साथियों यह कुछ बड़ी भरतियां थी 11 और अगर इन भरतियों में अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है और आप साम मंदित क्वालिफिकेशन रखते हैं तो फटा फटा आवेदन करें क्योंकि बहुत ही अच्छी भरतियां हैं आवेदन करने के लिंक आपको वीडियो के रीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्ष में देर दिये गाए हैं वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए अपने शाथियों के शाथ सेर करिए चेलों को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर दबाईए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक सभी शाथियों को जाएं